मैं आपको एक ऐसा फॉर्मूला बता सकता हूं सारे दर्शकों के लिए आपके पॉडकास्ट के कि आज के बाद कभी भी बुखार हो गोली नहीं खानी, एक घंटे में बुखार ठीक हो जाएगा आपका।
हाँ सर ये बता दो।
मतलब पूरी दुनिया को बोल रहा हूं, ना पैरासीटामोल, ना डोलो, ना कालपोल, ना ब्रूफन, कुछ नहीं खाना। क्या खाना है वो बताता हूं और क्या करना है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब बुखार में गोली खाओगे तो किडनी फेल होगी, लीवर खराब होगा कभी। मतलब ये जो आज किडनियां फेल हो रही हैं, लोग पड़े पड़े खड़े खड़े गिर रहे हैं, बहुत बड़ा मतलब दुनिया में ना सबसे खराब गोली अगर कोई है, आप बताओ कौन सी है?
पैरासीटामोल ही लग रही है।
यस सर, आपके लिए क्लैप होना चाहिए।
नहीं सर।
दुनिया की सबसे खराब गोली है, सबसे ज्यादा साइड इफेक्ट वाली गोली है।
अच्छा।
चालीस कंट्री ने रिसर्च करी है कि दुनिया की सबसे खराब गोली का अगर खिताब दिया जाए किसी को तो वो पैरासीटामोल को डोलो सिक्स फिफ्टी को मिलेगा। तो ये गोली इतनी खतरनाक है और हम अपने बच्चों को बुखार होते ही सबको प्रसाद की तरह बांट देते हैं इसको।
अच्छा।
हाँ।
तो ये गोली कभी नहीं खानी। करना क्या है, जब भी बुखार हो आज के बाद, मुंह कड़वा हो, आपकी सेंसेस जाए, स्मेल चली जाए, टेस्ट चला जाए, इमीडिएटली पका हुआ खाना छोड़ देना है। जो भी चीज जानवर से आती है छोड़ देनी है। एक बड़ी बाल्टी लेनी है, उसमें इतना पानी भरना है जिसमें पांव डूब जाए, पिंडली तक, पूरी घुटने तक पांव डूब जाए, और गरम गरम पानी चालीस से बयालीस डिग्री, तीस से चालीस मिनट ऐसे बैठना है उसी पानी में पांव डुबो के। और अगर पानी ठंडा होने लगे तो दो डिब्बे निकाले, दो गर्म डाल दिए, मतलब गर्म को मेंटेन करना है उस टेम्परेचर पे, और गरम गरम पानी सिप सिप करके साथ में पीना है। अस्सी से नब्बे परसेंट चांस है कि आपका एक ही बार में बुखार छुट्टी हो जाएगा, आपको पसीना आएगा। बुखार हमारा मित्र है। आयुर्वेद कहता है फोड़ा, फुंसी, उल्टी, दस्त, जुकाम और बुखार, ये सब मित्र हैं, लेकिन हमने इनको दुश्मन मान रखा है।
सर मित्र कैसे हैं?
मित्र मतलब इस, अगर ये आ जाते हैं तो हमें बड़े रोग नहीं आएंगे, मतलब छोटे में आपका काम सर गया।
अच्छा।
जैसे आपके घर में इनकम टैक्स वालों ने आना था तो आपके घर में कोई छोटा मोटा मल्ले का हवलदार आ गया बस। <laughs> मतलब बड़ी रेड पड़नी थी तो उससे पहले छोटी रेड पड़ गई तो वो बड़ी रेड नहीं पड़ेगी।
अच्छा।
अब बुखार आना जरूरी है।
मतलब बुखार नहीं भी आ रहा तो भी दिक्कत है।
साल में एक बार अगर बुखार आएगा, छह महीने में एक बार बुखार आएगा तो आप बचे रहोगे बड़ी बीमारी से, कैंसर से, किडनी फेल से, लीवर फेल से, हार्ट प्रॉब्लम से। क्योंकि बुखार है क्या, हमारा मित्र कैसे है? बुखार में होता क्या है, हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है। तो वो टेम्परेचर कौन बढ़ा रहा है, कौन बढ़ा रहा है वो टेम्परेचर?
अंदर की इम्बैलेंस हुई चीजें।
हमारी बॉडी खुद बढ़ा रही है जानबूझ के अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। बुखार दो कारण से चढ़ता है, आपको आइडिया है कोई दो कारण कौन से हैं? तो बुखार मित्र कैसे है बताता हूं। दो कारण से बुखार चढ़ता है। नंबर एक, जब कोई बाहर से बैक्टीरिया या वायरस हमारी बॉडी में इंसर्ट करता है, नाक के माध्यम से या कहीं से भी, ठीक है, उसको हम बोल सकते हैं कोई भी पैथोजन। पैथोजन में बैक्टीरिया, वायरस, फंगस सब आ जाता है। तो कुछ भी मेरी बॉडी में बाहर से आया, अब मेरी बॉडी के पास एक टूल है कि मैं अपने अंदर गर्मी करूं, टेम्परेचर बढ़ाऊं और उसको मार दूं। तो बॉडी ने खुद टेम्परेचर बढ़ाया उसको मारने के लिए, उसको न्यूट्रल करने के लिए और उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाने के लिए। एंटीबॉडी बाहर से कहीं से नहीं आती, एंटीबॉडी हमारी बॉडी बनाती है। मतलब हमारी बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाती है कि जब तू दोबारा भी आएगा तो I have I have memory cells, दोबारा से हाँ, वो बॉडी उसको, बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडी बना के ना अपनी उसमें रख लेती है, अपनी मेमोरी में, मेमोरी सेल में, ताकि जब कभी दोबारा वो बैक्टीरिया वायरस आएगा तो बॉडी मेमोरी सेल को बोलेगी भैया वो वाला एंटीबॉडी बॉडी में एक्टिवेट कर दो, ताकि उसको हरा देगी।
I have enough आर्मी.
तो आपको इसीलिए एक बार बुखार आता है, फिर घर में सबको जाता है, आपको दोबारा नहीं होता। जैसे कोरोना आया था, एक बार हुआ दोबारा नहीं हुआ उस टाइम पीरियड, क्योंकि बॉडी ने एंटीबॉडी बना ली, एंटीडोट बना ली, ऐसे मान लो। तो एक तो बुखार चढ़ता है जब बॉडी में पैथोजन आता है, बैक्टीरिया वायरस। दूसरा बुखार कब चढ़ता है? जब मेरी बॉडी में मेरा जो लीवर है, मेरा जो गॉल ब्लैडर है, उसका जो जूस है, पित्त, जिसको बाइल बोलते हैं, जब वो इन्फेक्टेड हो जाता है, मेरे ब्लड में गंदगी आ जाती है, तो बॉडी अपने ब्लड की गंदगी को फूकने के लिए टेम्परेचर बढ़ाती है। यानी कि बॉडी आपको कैंसर से बचाती है, बॉडी आपको किडनी फेल से बचाती है, बॉडी आपको ब्लड कैंसर से बचाती है, लीवर से बचाती है, लीवर फेल से बचाती है, ताकि बॉडी उस गंदे पित्त को फूकने के लिए टेम्परेचर बढ़ा लेती है कि तू फूक जा। मतलब बॉडी एक तरह से आग लगा देती है सारे कचरे को इकट्ठा करके। और हम गलती क्या करते हैं, गोली खा के, पैरासीटामोल या डोलो खा के बुखार उतार लेते हैं, तो बॉडी वो नहीं कर पाती जो करना चाहती है, तो बाद में बड़ी बीमारी आती है, तो फिर से बुखार चढ़ता है, क्योंकि बॉडी क्या करना चाह रही है, उसके खिलाफ शक्ति बनाना चाह रही है।
तो फिर फिर से फिर फिर से बुखार भी चढ़ जाता है।
एंटीबॉडी बनाना चाह रही है।
मैंने पैर बोला, सिर नहीं बोला।
सर नहीं, लेकिन मतलब फिर बॉडी तो एनीवेज ठंडी हो रही है ना।
देखो ठंडी कहाँ हो रही है, जब आप गर्म पानी में पाँव डालोगे और एक कप गर्म गर्म पानी पियोगे तो एक डेढ़ डिग्री टेम्परेचर बढ़ेगा उससे, लेकिन बढ़ते ही जैसी बॉडी का वो लेवल आया जहां जिस पे बैक्टीरिया मरेगा, जिस पे वायरस मरेगा, जैसी बॉडी का वो टारगेट अचीव होगा, एकदम विद इन फाइव टेन मिनट्स में बुखार नीचे आ जाएगा, पसीना आएगा आपको और बुखार एकदम नीचे आ जाएगा, क्योंकि बॉडी का टारगेट अचीव हो गया ना। टारगेट अचीव किया बॉडी अपने टेम्परेचर नहीं।
तो दोबारा नहीं चढ़ेगा इस केस में?
अगर दोबारा चढ़ रहा है इसका मतलब आपकी बॉडी अभी भी किसी और इन्फेक्शन से लड़ रही है, तो दोबारा वही उपाय करो, वही गर्म पानी वाला। देखो सौ में से अस्सी परसेंट एक ही बार में बुखार उतर जाएगा, दस पंद्रह परसेंट चांस है आपको ऐसा दो तीन बार करना पड़ेगा।
ओके।
जैसे अभी करा, शाम को फिर कर लो, अगले दिन सुबह फिर कर लो, नुकसान थोड़ी है। वैसे।